मस्कार विदारतियों आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अपने यूटूब चैनल में तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला की छोटी कक्सा यानि की राजस्तान में पहली से आठ वी तक की कक्साई कब से लगेगी सरकार इस पर कब लेगी निरिने कब से इनकी स्कूल सुरू होगी और कब से स्कूलों में चोटों बच्चों को आने की अनुमति दी जाएगी तो सारी न्यूज में इस वीडियो में दूंगा इसलिए वीडियो को आपको एंड तक देखना है अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर देना कि चैनल के माध्यम से राजस्तान की स्कूली सिक्सा के रिलेटेड ऐसी सारी अपडेट सबसे पहले मिलती रहती है तो चलते बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो पर की राजस्तान में छोटों बच्चों को इसकूल जाने की एनुमति कब दी जाएगी तो यहां पर आप देख सकते हैं राजस्तान शिक्सा विभाग से ट्विट किया गया है कि जैपूर पहली से आठवी तक की स्कूलों को खोलने को लेकर बोले सिक्सामंत्री गोविन सिंग डोटासरा ने कहा है कि 31 जनवरी के बाद इस फैसले पर की जाएगी एक समिकसा बैटक यनि 31 जनवरी के बाद एक बैटक होगी जिसमें CM GELOW TEOBUM अन्य बॉर्ड करमचारी अर्थात अन्य कैबिनेट की एक बैटक होगी जिसमें बताया जाएगा 31 जनवरी के बाद कोरोनों के आलात की होगी समिकस कोरोनों के केसे कितने आ रहे में उसके बार इक कक्सा एक से आठ तक की इस्कूलों को खोलने पर लेंगे फैसला अब लगता है कि कोरोना है वो अभी भी इतना तो नहीं है लेकिन कोरोना के केसे जो मैं घिरावट भी देखी गई हैं वैसे पिछले सत्व पिछले मंत के अनुसार अब की बार कोरोना के केसे जो मैं गिरावट देखी हैं जिसमें मुक्य मंत्री अगले मंत में बड़ा फैसला ले सकते हैं सभी पहले से आठवी तक के विद्यार्टी को स्कूल ओपन कर देंगे इतना मानना जा रहा है कि सुट्र पिछ प्रवरी में खोल दी जाएगी पहली से आठवी तक क्याकि बोर कत्सा हो के एक्जाम भी होंगे आठवी बोर के भी एक्जाम होंगे तो अब की बार नहीं खोली तो फिर एक्जाम कैसे करवाएंगे चोटे बच्चे सब भूल जाएंगे वो भूलने लगे एक एक प कार को तो अब फाइनली 31 जनवरी यानी की हरवरी मंत में लग बग आपके स्कूल खोलने का तहय हो चुका है अब सिर्फ मुख्यमंत्री असोक गैलोत के ही अस्ताकसर बाकी हैं वो जब इनस पर अनुमती देंगे तो राजस्तान में पहली से आठवी तक की स्कूले भी खो सबसे बहले आपको मिलेगा अगर वीडियो आपको चलिके वीडियो को लाइक ना ऐसी सारी अपडेट जानने के लिए फिर मिलेंगे किसी नेक्स टूडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रा